राध है राध है दोस्तो, संस्कती व्लॉग में आपका स्वागत है, कैसे हैं आप सब आशा करते हूं कि आप सब अच्छे हैं, और मैं भी बहुत अच्छी हूं, तो सबसे पहले तो आप सभी को मकर सक्रांति की हारदिक शुप कामना है, तो आप देख सकते हैं कि हमारे अब शेयर करती हैं तो आप ये देखिए ये हमारे गुपाल जी बठे हुए है ये हमारे बड़े वाली और ये हमारे चोटे वली गुपाल जी और ये ड्रेस पताने हैं इनका वह कलर क्यों नहीं आ रहा है जो आना चाहिए ये बेबी पिंक कलर है और ये इसमें अच्छा सा नहीं दिख रहा है और यह हमारे चोट वाले भगवान जी है इनकी तो ही ड्रेस मम्मा ने कली बनाई है तो यह वाइट एंड ड्रेड में है जो बहुत अच्छी है तो जैसा कि आप से भी देख सकते हैं कि पूजा तो हमारी हो चुकी है और हमारे गोपाल जी बहुत सुंदर लग रहे हैं और सर्दी है तो मैं इनको बहुत कामी शेंगार करती हूं मतलब कुछ भी ऐसी कुछ नहीं देती हूं मैं इनको कि जिससे इनको प्राब्लम हो मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता और इनको भी नहीं लगेगा ऐसा मेरा मानना है तो अब जैसे कि आप हैं कुछ special तो हो गई तो चलिए देखते हैं कि आज भोग में क्या बना है तो आप देख सकते हैं कि आज मने ब होग में है मुंफली गजक और ये कुछ ड्राइफ्रूट्स और ये फल और ये हमारा माखन जो ये माखन और फल तो ख्यार रोजी होते हैं और ड्राइफ्रूट्स भी रोजी होते हैं बस ये मुंफली और ये गजक जो आज ममा ने अलग से इनके भोग के लिए रखी वी है तो आज इन माखन का भोग लगाएंगे उसके बाद इन्हें यह सब चीजों का भोग लगा मतलब जैसे मैं रोज करती हूं उसके बाद यह मकर्शकरांती का होगा तो इसके अलावा कुछ ही समान है जो मामा ने निकाला हुआ है यह कुछ कपड़े हैं यह तो यह समामा का डिपार्टमें पर अब मैं इनको उपर इनके स्थान पर विराज़ित कर दूगी तो फटाफट से हमें जाती हूं और इन्हें बोग लगा देती हूं जिससे की फटाफट से यह भी ब्रिकफास्ट कर ले और उसके बाद हम भी कर लें तो आशे करती हूं दोस्तों कि आपको हमारे वीडिय पसंद आई होगी और हमारे गुपाल जी कितने सुन्दर लग रहे हैं मुझे भी सुन्दर लग रहे हैं और आप हमें comment box में जरूर बताएं कि हमारे गुपाल जी कैसे लग रहे हैं तो तब तक के लिए बबाई धन्यवाद राधे राधे